भगवद गीता अध्याय 2 श्लोक 8। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, पृथ्वी का धन धान्य अथवा सब प्रकार से समृद्ध और निष्कंटक राज्य पाकर या देवताओं का आधिपत्य मिल जाए तो भी मैं उस उपाय को नहीं देखता हूँ जो इंद्रियों को सुखाने वाले मेरे इस शोक को दूर कर सके। मैं इस पीड़ा को दूर करने का कोई साधन नहीं पा रहा हूँ। भले सान। यहाँ अर्जुन कहते हैं कि उन्हें तत्काल ही मार्गदर्शन की आवश्यकता है, जिसके अभाव से अर्जुन को आंतरिक पीड़ा को सहन करना पड़ रहा है। अर्जुन पीड़ा के कारण को व्यक्त करने में असमर्थ अनुभव कर रहा है। यह शोक उसकी ज्ञानेंद्रियों पर भी प्रभाव डाल रहा है। किसी भी विचारशील व्यक्ति के लिए यह स्वाभाविक है कि किसी समस्या के आने पर उसको हल करने के लिए अधीर हो उठे, वह समस्या को शीघ्र हल करके शांति प्राप्त करना चाहता।